दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल विवी के नियुस में तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद है खैरिया से ही होंगे तो चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों साप नाम सुनते ही हम सभी के अंदर इतना डर पहला हो जाता है कि बिना साप के काटे ही मर जाएं लेकिन कुछ दिखने में खतरनाक होते हैं तो वहीं कुछ इतने सुन्दर होते हैं कि देखकर आपको उनसे प्यार हो जाए लेकिन लेकिन जितने ये सुन्दर दिख पाया जाने वाला जहर, विस्तो के आन्य सभी जीवों में पाया जाने वाले जहर ते कही अधिक जान लेवा होता है, कुछ सांपो का जहर इतना खतरनाक होता है, कि आदमी कुछी मिनिटों में मरतकता है, तो वहीं कुछ सांप इतने जहरीले नहीं होते, फिर भी इनकी देश से ही लोग प्राणत्याग देते हैं जी यहां दोस्तों आपको बता दें संसार में सापों की कुल 25 सो से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं जिन में से 500 से अधिक विसेले सापों की प्रजातियां पाई जाती हैं दोस्तों हरा विप स्नैक जो की चमकदार और पतला होने के स बाद सा जहरीला भी होता है यूँ तो यह साप काफी पतला है लेकिन इसके मूह में बड़े आकार के दात होते हैं जिनकी मदद से यह हम इंसानों को डश लेता है यह अक्सर आपको हरे-बरे जंगलों और ज्छाडियों में दिखेगा क्योंकि आपको हरियाली काफी पसंद ह या खेतों से लेकर याईसी इलाकों तक सभी जगा पाया जाता है दोस्तों आपको बता दें दुनिया का सबसे गोरा साप कहा जाने वाला बिली जाड कॉन स्नैक की बॉडी का रंग पूरी तरह से सफेद होता है अब आप सोच रहे होंगे कि तो फिर या तो विडेस में ही पाया जाता होगा तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं या साप खास तोर पर अमेरिका में ही पाया जाता है इस गोरे गोरे साप में जहर बिल्कुल भी नहीं होता यही वज़ा है कि तमाम लोग इसे पकड़ते हैं और अपने घरों में पालतू बना कर रखते हैं अमेरिका के फ्लोरीडा और जार्जिया स्टेट में पाया जाने वाला ये रैट स्नेक एट फिट टक लंबा होता है या जितना गोरा है उतना ही ज़्यादा फूर्तिला भी जी हाँ दोस्तों इसके सफेज सरीर पर हलका पीला पन और मुल जिले आकार के धब्बे पड़े होते हैं लेकिन यही उसकी खूपसूर्ती है दोस्तों ये इतने ज़्यादा खूपसूरत होते हैं कि कोई भी ने पालना चाहेगा ग्रियन ट्री पाइथन जोकी और श्टेलिया और निवगनी आईलाइंड के जंगलों और अनेलाकों में पाये जाता है यह काफी खतरनाक और ज़्यादा साफ है लेकिन इसकी हरी बली खूपसूरती वाकई देखने लायक है यह 6 फिट तक लंबा होता है जी हाँ दोस्तों आपको बताते हैं कि इसकी रंगत पर मत जाईए क्योंकि यह काफी खतरनाक भी है इतना कि यह आपकी जयान भी ले सकता है दोस्तों उन में से और भी बहुत से जहरीले और खतरनाक साफ हमारी प्रत्वी पर पाया जाते हैं उन में से ही एक अफ्रीका के सहारा में पाया जाने वाला ब्लैक इस्पिटिंग गोबरा साफ काले और सफेद रंके कॉंबिनेशन के साथ या साथ फिट से ज़्यादा लंबा होता है खतरा महसूस होने पर या खोबरा अपने फन से बहुत दूर तक जहर फेक सकता है जहर फेकने के इस खासियत के काले से इस पिटिंग गोबरा कहते हैं जी हाँ दोस्तों यह साथ जितना खोबसूरत होता है उतना ही ज़्यादा खतरनाक भी तो वहीं बुलू रेसर स्नैक दचली पेनिनसुला में पाया जाता है इसे नीला साथ भी गहा जाता है जील के किनारों से लेकर बरसाती जंगलों और लखडी के माकानों में सबी जगा मिलने वाला यह साथ पूरी तरह से नीला होता है जी हाँ दोस्तों 5-6 फिट लंबा यह स्नैक दचली पेनिनसुला में लगबग हर जगा पाया जाता है इसकी चमक वाकई आकरसिस करने वाली है तो वहीं गहरे नीले सरीर और लाल मूँ वाला खुबसूरती के मामले में करैट भी किसी से कम नहीं कि यह खुबसूरती के मामले में दुनिया में नंबर एक पर है जी हाँ दोस्तों 60 फिट तक लंबा करैट आपको ज़्यादा तर दचली थाईलेंड की पहाड़ी ढ़लानों पर ही मिलेगा यह जितना खुबसूरत है उतना ही ज़्यादा जरीला भी इसके नीले सरीर पर लाल रंग की पूँच और मूँ बहुत ही सांदा लगता है जिसके उपर हलके काले रंग की सल्क होती है वैसे इसका रंग अपने आप में खुबसूरत तो है लेकिन लोगों के बीच डर पैदा करने वाला है दोस्तों कि आपको पता है दुनिया में सबसे यादा पारा जाने वाला सांप अलवीनो बाल पाइथन जो कि वेस्ट अफरिका में खौस रोड पर पाया जाता है जिहां दोस्तों वेस्ट अफरिका में मिलने वाले साप के सुर्ख पीले सरीर पर सफेध रंग की धरिया होती है यही नहीं इतने खुब्सूरा सरीर पर लाल लाल आखे से बहुत ही खास बनाती है दोस्तों आपको यह हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए और वाकई वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए